नमस्कार आप दिख रहे हैं बिस तक मैं हुर अजट देवगन तो हफते के दूसरे कारोबार इस सत्र में बजार पर मुनाफ़ वसूली देखने को मिली आज अंतराश्य संकेत अमरिकन मार्किट से तो अटलीस ठीक संकेत देखने को मिल रहे थे अच्छी तेज़ी के साथ 500 अंकों से जाधा की तेज़ी के साथ डाउ जोंस बंद हुआ था लेकिन गिफ निफ्टी बताया था कि एक दारे में रहेंगे आज कोई बहुत बड़े ट्रेज नहीं हो सकते तेज़ी के साइट पे उपर से एशे बजार से बहुत ही जाधा कोई positive momentum के संकेत नहीं बिल रहे थे जायतर markets दबाव में थे अच्छा ऐसे में हमने opening कर दी बहुत बढ़िया लेकिन जो बढ़िया opening करी वो सीधा जाके टकरा है resistance level पे आपको बताया गया था 19231 एक बहुत ही चुनोती वाला level रहेगा वही पर ही जाके open हो गए 19232 की level पे तो बस पर यही पर हाय लगाया 19233 का high है और हो लिये नीचे आज के दिन का low है 1956 लेकिन आज हुआ ये एक तो attack आया शुरू में बजार पे एक दम से दबाब बनना शुरू हुआ 12 बजे के आसपास बजार समला लेकिन ढाई बजे फिर से surrender कर दिया तो आज मंदी करने वाले बजार पर हावी रहे profit booking कर गए 1989 की level की closing निफ्टी ने दिखा दिया आज की सित्र में 61 अंक गवाकर लेकिन अगर उपरी सरों से देखोगे तो 154 अंकों का dent पढ़ गया निफ्टी बैंक भी higher level पे slip खूता हुआ नजर आया इससे नहीं उपाया 200 दिन के level के उपर निटिक आई एकदम से profit booking हो गई और 193 अंकों की गिरावट के साथ 42,845 की level पे बंद हुआ है और यहां पर भी 43,100 का level बहुत ही stiff resistance की तरह काम कर रहा है और 200 दिनों की आउसत इससे नहीं पार हो रही है Sensex 237 अंकों की गिरावट के साथ 63,874 की level पे बंद हुआ आज जो चड़े उसमें था Kotak, Titan, SBI, Life, Asian, Paint चे सहारा दे रहे थे लेकिन बताओ गिरने वाले एक तो heavy weights हैं और उपर से banking sector है Reliance है, ऐसे वाले stock गिर रहे थे जैसे कि Reliance आज सबसे आज दबाव डाल रहा था मार्केट पे, इसके लावा ICAC Bank HDFC Bank आज काम रहे थे, वहाँ पर गिरावट देखने को मिल रहे थी और M&M में यहाँ पर दबाव था, इनकी वो जैसे Life में 2% की तेजी बनी, Kotak Bank और Asian Paints 1% के आज पास तेज हो गए, साथ साथ Nifty Losers में Sun Pharma का दिन खराब हुआ, आज पौने 3% टूटा है, M&M सवा 2% टूटा है, Ayser Motor, LTIM ONGC जैसे स्टॉक्स में 1.5% से लगभग पौने 2% की गिरावट देखने को मिली, FNO Gainers में आज पिडिलाइट का नंबर आ गया, Goldman Sachs ने एक तो sell rating से बढ़ा कर buy rating कर दी और target बहुत जबर्दस दे दी, उसके बाद इस stock पे जो तेजी बनी है आज के सतर में 6% की चाल इस stock में बन गए, Zी आज के सतर में 3.5% चड़ा है, City Union Bank सवा 3% चड़ा, REC Limited, PFC जैसे stocks 3% तेज होते वे नज़रा है FNO Losers में Siemens लगबग 3% तूटा है, इसके लावा M&M, Sun Pharma, Muthut Finance और सासत आईशर Motor जैसे stocks आज ठंडे पढ़ गए, 2% सवा 2% डेंट पढ़ गया, Mid Caps की मार्किट है और बहुत सारे stocks बजार शुरू होते ही, एकदम से active हो जाते हैं आज के सत्रे में जो तेजी दिखा गए वो था, Repco Home 10% उपर Irwin 10% उपर, NIT Limited 10% चड़ गया Action Construction 9% चड़ गया Signity पहुने 8% चड़ा है जिंदल 100 तो कमाल ही कर रहा पिछले कुछ दिनों में जिसमें Rainbow 6% नीचे आ गया Bombay Burma 5% तूट गया DCM Shriram, CCL, New Gen Latent View 4,5% तूटे है Teamly, Supreme Industry जैसे Stock भी आज 4% तूटते हुए Sector Specific आपको Real Estate Stocks दिखाए देंगे, कोई बहुत बड़ी तेजी तो नहीं बन रही थी across the board लेकिन फिर भी जो चले है उसमें है लोधा 3,5% चड़ा है Oberal Realty, Prestige, DLF, Godrej Property सोभा में हलकी खरेदारी होती हुए नज़राई और DLF में Results Impact थेक तो वैसी Results से पहले भी active था Results के बाद भी हाँ 1,5% चड़ा है FMCG में Procter & Gamble, Hygiene & Healthcare Stock में 5% के रिटर्न आए Colgate 3% चड़ा Godrej Consumer 1,5% चड़ा है कल है नतीजे Dabar, Tata Consumer, Merico में खरेदारी होती हुए नज़राई Financials में जो चड़े हैं उसमें REC Limited, PFC लगबग सबाद 3% दोनों स्टॉक्स चड़े SBI Life, HDFC Life, ICAC General याने की Insurance Company आज याँ पर सबसे strong bet लगती हुए नज़राई थी 2% से सबसे 3% चड़ा SBI Life तो Nifty के टॉप गिन रहे LIC Housing, ICAC Prove HDFC AMC भी हरे निशान में बंद हुए Private Banks का दिन नहीं था आज, Indecent Bank 1% नीचे आया ICAC Bank भी 1% नीचे आया RBL Bank भी करिए-करिए 1% नीचे आया Axis Bank, HDFC Bank के तमाम Stocks दबाब में थे जो चड़ गए Private सेक्टर में वो थे City Union Bank और Portech Bank Healthcare में दबाब देखने को मिला Sun Pharma में Nifty का ही Top Loser साबित हुआ, करीब पौने 3% नीचे आ गया, और बिंदो Pharma, Lupin, Sinjin, Biocon, Zydus Life तमाम Stocks थंड़े बढ़ गया लेकिन इसी सेक्टर में जो चड़ा है वो है लालपात लाप्स, मेट्रोपोलिस और सिपला Autos में M&M ये पिछले कुछ दिनों से समल नहीं पा रहा है आज भी सबाद 2% नीचे बंद हुआ है आईशर मोटल, TVS मोटर, बालकृष्ण इंडस्टी, सोना, कॉमस्टा और हीरो मोटो को आप जैसे स्टॉक्स के भी दबाव देखने को मिला लेकिन ट्यूब इंवेस्मेंट चड़ गया आज की मार्केट में अच्छा प्राइमरी मार्केट में हलचल तेज है सेलो वर्ल्ड का आईपयो खुला ही हुआ है और ये कल तक आप निवेश कर सकते हैं इसमें दूसरे दिन तक 1.54 टाइम सब्सक्राइब होता हो नजरा है प्राइज बैंड 617 से 648 रुपर प्रतिशेर का रखा गया है इशू साइज 900 करोड रुपे का है मामा अर्थ का आईपयो आज के सत्र में खुला है और ये पेरेंट कंपनी होना सा कंजूमर का आईपयो है आज से 2 नमबर तक खुला रहेगा प्राइज बैंड 308 से 324 रुपर प्रतिशेर का रखा गया है इसमें 365 करोड रुपे का फ्रेश इशू है और 4.12 करोड शेरों का OFS है अब आगे क्या होगा देखें मार्केट इसमें एक रेंज में फसा रहेगा ऐसा लग रहे है तो बजार पे पेज फस गया अब हो ये रहा है कि option writers हावी रहेंगे कल के सत्र में जैसे put writing देखने को मिल रहे थी उननेस एक सो साट काई लेवल पहले तो पार करके दिखाओ तो उननेस एक सो साट उननेस दो सो इन लेवल के आसपास resistance मिलेगी बीर्स बार बार इन लेवल्स को protect करने की कोशिश करेंगे फिलहाल उननेस एक सो पे ही बुल्स और बीर्स के बीच में तग्री टककर शुरू हो जाएगी तो यह option writers वाली market है यहाँ पर ना premiums खाने की कोशिश होगी बजार consolidation mode पे चले जाएगा और यही बजार के लिए ठीक भी है क्योंकि बहुत heavy fall देखी थी अब अगर यहाँ पर consolidation कर जाते हैं और उसके बाद धिरिद्रे करके pick up करना शुरू करते हैं important averages उपर की side जाना शुरू करती है तो जाके कुछ हिम्मत पढ़ेगी बुल्स की लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि बजार एक consolidation phase पे आ जाएगा आज 19,230 का level एक बहुत stiff resistance साबित हुआ है 19,200 के level पे जैसे मने बताया कि call rating भढ़ गई है 19,000 के पास जितना जाएंगे तब बुल्स पकड मस्बूत करने की कोशिश करेंगे क्योंकि देखता है 19,000 के put में भी writing देखती है तो 19,000 के करीब फिर से बुल्स पकड मस्बूत करने शुरू करेंगे और उपर 19,160-19,200 के उपर नहीं जाने देंगे बीर्स ऐसा लग रहा है ये एक resistance फिल हाल के लिए बनता हो नजर आएगा कुछ triggers है मार्केट के लिए एक तो autos autos में correction हुई है न हाल फिल हाल में लेकिन अब October महीने की बिक्री आंखडों पर focus चला जाएगा और उपर से सबसे बड़ा trigger जो मार्केट के पास है वो American economy से आएगा वहाँ पर US में FOMC की दो दिवसी बैठकार से शुरू हो गई है बुदवार को भारत के समय अनुसार देर रात को फैसला आएगा कि ब्याजदरें वहाँ पर बढ़ती है कि नहीं हाला कि कोई चांस नहीं है ब्याजदरों में कोई भी छेड़चाड नहीं होगा इस बार लेकिन commentary बहुत important होगी US Fed Chair की तो देखते हैं कि वो आने वाले समय के लिए GDP पे, inflation पे और ब्याजदरों पे क्या outlook देते हैं तो वो बहुत-बहुत closely track हो रहा है American market भी हिचकोले खाएंगे Wednesday को और जब गुरुवार को हमारे Nifty की जब expiry होगी weekly expiry तो उसके बाद हमारे markets भी जूल रहे होंगे तो ये वाला जो event होगा ये इसमें markets में बहुत closely track हो रहा है नतीजे जो हैं अब कल के सत्र में आप देखो Britannia, Hero Motocop, Sun Pharma, Tata Steel तमाम Nifty कंपनियों के नतीजे इसके अलावा जो बहुत important नतीजे है बाकी में वो है Amboja Cement, Godrej Consumer, India Cement LIC Housing, REC Limited तो अभी तो आप ये समझो कि बजार नीचे कहीं ना कहीं 19,000 के आसपास support लेने की कोशिश करेंगे और उपर हायर साइट पे 19,200, 19,220 के आसपास resistance बनता होने साथ बिस्तक आपके लिए लाया है Premium Membership Program जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायते जिन में Market Newsletter Live Chat पर आपके सवालों के 3 तरह के प्लांस है Silver, Gold और Platinum जिनके शुरुवात मात्र 119 रुपे महिने से होती है इससे जुड़ना भी बेहदासान है बिस्तक के YouTube चैनल पर जाए Join बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें बस बन गए आप हमारे Premium Member जाप अपना प्लान सिलेक्ट करें